तो हेलो दोस्तों वैसे तो आपने कई सारे पेरफिट डिजाइन देखे होंगे लेकिन आज इस वीडियो में आपको पेरफिट वाल और प्लास्टर के कुछ कटिन डिजाइन दिखाने वाला हूँ जो आप अपने मकान में बनबाकर अपने मकान की शान को बढ़ा सकते ही देखिए जैसा कि आपको यह दिख रहा है यह पेरफिट वाल डिजाइन है इसमें पेहले व्रिग वर्क किया गया है डिजाइन दार ये देखिए देखा रहा हूँ मैं आपको पूरा ब्रिग वर्क किया गया है उसमें पहले डिजाइन में उसके बाद इसको प्लास्टर में कटिंग बनाया गया है ये देखिए जैसे कॉर्णर पर आपको ये दिखाई दे रहा है और बीच में रेलिंग का हिस्सा कर दिया है तो ये रेलिंग का हिस्सा जो है लगाने से इस पेराफिट की और खुबसूरती बढ़ जाती है ये देखिए कितना शांदार लुक लग रहा है तो इस तरह से पेराफिट आप रख सकते हैं अब चलिए मैं दिखाता हूँ विंडो पे ये देखिए जैसे विंडो पे अगर आपको विंडो को भी आकरशिक दिखाना है तो उसके लिए आपको सिंपल नहीं इस पिरकार से आप पट्टे कटिंग कर सकते हैं विंडो के उपर जिससे कि बहतरीन लुक आपके विंडो में आ जाएगा तो कि इसमें कलर दूसरा होता है जिससे कि विंडो और खुबसूरत देखने लगता है अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ जैसे कि ये है आपका फ्रेंट का हिस्सा जैसे मान लेजिए आपका मकान हुआ उसका फ्रेंट का हिस्सा हुआ तो उसका जो कॉर्णर आता है तो कॉर्णर पर आप इस तरह से प्लाश्टर में कटिंग डिजाइन दे सकते हैं जैसे कि ये इसमें बन रहा है और ये देखिए ये विंडो में ये कितना खुबशूरा डिजाइन है देखिए कॉर्णर में इसमें दोस्तो पट्टे कटिंग है सिंपल और बीच बीच में ब्रिक कटिंग कर दी गई है कुछ स्पेस दे करके अब ये होगा क्या इसमें कलर अलग अलग जो है इसमें डाला जाएगा और जिससे गिये और भी खुबसूरत दिखाई देगा एक साइट से दोस्तो इस डिजाइन को रैम के हिसाब से करना होता है यानि तिरचे में और दूसरी साइट जो कॉर्णर के होती है वो विल्कुल फ्लैट होती है यानि एकदम सीधी इस तरह से आप अपने मकान के कॉर्णर में डिजाइन बनवा सकते हैं यह वाला यह बहुती सुंदर दिखाई देता है अब चलिए मैं आपको एक और दूसरा डिजाइन दिखाता हूं जैसे कि यह आप देख रहे हैं बिल्कुल डिजाइन है और इसमें देखिए जो मंदर टाइप डिजाइन जो होता है जो आर्च के लिए बनाया जाता है वो डिजाइन इसमें विंडो में बनाया गया है और बाकी जो वाल रह गई यह साइड वाल है दोस्तों फ्रेंट नहीं है साइड वाल है इसमें side wall में पट्टे cutting कर दिये गए है और window लगा दी गई है जिससे और बढ़िया दिखने लगा है अब देखिए ये जो parafit wall design है ये जैसे कि देख रहे हैं आप ये पहले जो मैंने दिखाया था ये उसी type से है लेकिन ये थोड़ा इसमें अलग काम कर दिया गया है यानि कि थोड़ा से design में बदलाव किया गया है जैसे कि आप देख रहे हैं तो इस तरह से जो है parafit wall design आप बन बस सकते हैं देखिए कितना सुंदर दिखाय दे रहा है अब चलिए मैं आपको एक और design दिखाता हूँ यह देखिए यह porch का design है दोस्तो और इसे जो है मंदे design की तरह जो है बनाया गया है जैसे कि आप देख रहे हैं कितना खुबसूरत दिखाई दे रहा है इसके दोनों corner में एक बहतरी नकाशी वाला design plaster में किया गया है और इसके तीन side में brick work है यानि जो brick जैसा दिखाई दे रहा है यह plaster में ही cutting किया गया है तो नीचे चुकी जिससे में RCC के डलाई होई थी तो उस time नीचे की side यह molding बना दी गई थी अब molding बनाने के बाद में पर इसके सामने की side से जब plaster किया गया है तो सिर्फ एक पट्टा लिया गया है जो बाहरी परत की तरह दिखाई दे रहा है बाकि इसमें यह molding बना रखी है जिसमें यह आप देख रहे हैं पानी लगाया जा रहा है तो यह porch के हिस्से में दोस्तो आप इस design को रख सकते हैं बहुत ही आकरशत दिखाई देता है यह वाला design देखिए तो दोस्तो आज मैंना आपको कुछ इस पिरकार की design दिखाए जो आप अपने simple house में भी बनबा सकते हैं तो अमीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like share जरूर करें और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को visit नहीं किया है तो मेरे चैनल को जाके visit करें मैंने इस चैनल पे building से जुड़ी हर जानकारी वाली वीडियो पोस्ट कर रखी है आप जाके एक बार check जरूर करें हो सकता है कोई वीडियो आपके काम आजे लें